नमस्कार दोस्तों, नीतीश कुमार और Narendra modi में कोई अंतर नहीं रह गया। जैसे नीतीश कुमार को बुढ़ापे में समझ नहीं आता है कि कब, कहां और किसके पैर छूने हैं, वैसे ही विश्वगुरु को भी समझ में नहीं आया कि ट्रंप की जीत पर किस तरह से बधाई दी जाए। ट्रंप को बधाई देने और ट्रंप के आगे नंबर बढ़ाने की होड़ में Modi जी ने छुटभैये नेताओं को भी मात दे दी। Modi की बधाई में राष्ट्र अध्यक्ष वाला रुतबा कम, चापलूसी ज्यादा दिखाई दी। Modi ने अंग्रेजी में लिखा कि मेरे मित्र donald trump, आपकी ऐतिहासिक चुनावी जीत पर हार्दिक बधाई। जैसे कि आप अपने पिछले कार्यकाल की सफलताओं को आगे बढ़ा रहे हैं, मैं भारत अमेरिका व्यापक वैश्विक और रणनीतिक साझेदारी को और मजबूत करने के लिए हमारे सहयोग को नवीनीकृत करने के लिए उत्सुक हूं। आइए मिलकर अपने लोगों की भलाई के लिए और वैश्विक शांति, स्थिरता और समृद्धि को बढ़ावा देने के लिए काम करें। नीचे ब्रैकेट में लिखा, हमारी पिछली बैठकों की कुछ तस्वीरें। जिस तरह से Modi ने ब्रैकेट में पिछली तस्वीरों का जिक्र किया, उसे लगा कि आज भी विश्वगुरु ट्रंप की एक झलक पाने के लिए, ट्रंप के आगे नंबर बढ़ाने के लिए मर छटपटाए जा रहे हैं। जैसे विश्वगुरु ने लिखा, वैसा सांसद विधायकों के चेले खुद को विधायक सांसद का करीबी दिखाने के लिए लिखते हैं। जैसे आज भैया का सानिध्य प्राप्त हुआ, जैसे आज सांसद जी का मार्गदर्शन प्राप्त हुआ, आदि आदि। याद आया? हम्म। Modi ने दुनिया के सामने खुद को ट्रंप का करीबी दिखाने की भरपूर कोशिश की। Modi की बधाई में चापलूसी की झलक दिखाई दे रही थी। ऐसा लगा ही नहीं कि एक राष्ट्रीय अध्यक्ष दूसरे देश के राष्ट्रीय अध्यक्ष को बधाई संदेश दे रहा है। दूसरी तरफ Modi के दूसरे मित्र पुतिन ने राजाओं वाला व्यवहार किया। दोस्तों, वो बोले, मैं ट्रंप को उनकी नीति और नियत देखने के बाद बधाई दूंगा। Modi अति उत्साह के चक्कर में खुद को डंकापति साबित करवाने के चक्कर में भारत की किरकिरी बहुत बार करा चुके हैं। Narendra modi जी की इसी आदत का खामियाजा भारत की विदेश नीति को उठाना पड़ता है। इसीलिए जब किसी देश की सरकार बदलती है तो बदली हुई सरकार का रुख भारत के प्रति बदल जाता है। जैसे अमेरिका ने ही भारत के पूर्व रॉ एजेंट को वांटेड घोषित कर दिया। मालदीव में सरकार बदलते ही भारत और मालदीव की ठन गई। भारत के सैनिकों को मालदीव से निकल जाने के लिए कह दिया गया था। अति उत्साह में Narendra modi को समंदर में नहाने जाना पड़ गया। राइट विंग ने कहा, समंदर में नहाकर Modi जी ने मालदीव की कमर तोड़ दी। लेकिन हुआ क्या? आज भी लाखों भारत के टूरिस्ट मालदीव जा रहे हैं। यही हाल नेपाल के साथ है और यही हाल बांग्लादेश के साथ है। भाजपा की एक तरफा रहने की आदत सरकार में भी झलकती है। ट्रंप की सरकार बनते ही Modi ऐसे खुश हो गए जैसे काला धन वापस आ गया हो, जैसे खाते में फटाफट फटाफट 15 लाख आ गए हो, जैसे किसानों की आय दोगुनी हो गई हो। Modi ट्रंप को राष्ट्रपति बनता देख छुटभैये नेता की तरह बधाई तो दे रहे हैं। बतौर भारत की नागरिक मुझे यानी pragya mishra को अच्छा नहीं लगा। बधाई देने का जेंटलमैन तरीका भी हो सकता था। मिमियाना भारत की आदत में नहीं रहा है। दोस्तों, अमेरिका के चुनाव में दो कैंडिडेट के बीच डिबेट होती है। वो मंगलसूत्र छीनने के नाम से अपनी जनता को डराकर वोट नहीं मांगते और ना ही वहां की जनता वोट देती है।
मुसलमान आपकी बेटी छीन ले जाएंगे, वो ये भी बोल करके वोट नहीं लेते। वो अमेरिका के विकास पर डिबेट करते हैं। जो ज्यादा अच्छा डिबेट कर लेता है, जो ज्यादा अच्छी बात करता है, जो ज्यादा अच्छे विकास की बात करता है, जनता उसको बैलेट पेपर से वोट करती है। अमेरिका में चुनाव आयोग सरकारी गुलाम नहीं है। ट्रंप ने हमेशा महिला प्रत्याशी को ही हराया है। पिछली बार हिलेरी क्लिंटन को हराया था और इस बार डेमोक्रेटिक पार्टी की kamala harris को हराकर राष्ट्रपति बने हैं। अब बात यह आती है कि ट्रंप के आने के बाद इसका भारत पर क्या असर होगा, ये भी जानना और समझना बहुत जरूरी है। तो समझिए दोस्तों, donald trump की नीतियां अमेरिका फर्स्ट की ही रही है। ट्रंप के राष्ट्रपति चुने जाने की स्थिति में भारत की सबसे बड़ी चिंता उनके व्यापार और इमिग्रेशन नीतियों को लेकर के है। ट्रंप के पहले शासनकाल में ही अमेरिका ने भारत की तरजीही व्यापार वाले देश के दर्जे को खत्म कर दिया था। ट्रंप ने चीन के खिलाफ टैरिफ युद्ध करने की भी धमकी दी थी। ट्रंप ने भारत को टैरिफ का दुरुपयोग करने वाला देश बताया है। उन्होंने भारत और चीन के अलावा कई दूसरे देशों से आयात पर टैरिफ लगाया था। नई सरकार में भी वो अमेरिकी सामान के आयात पर ज्यादा कर लगाने वाले देशों पर कार्रवाई कर सकते हैं। इसकी जद में भारत भी आ सकता है। अपने पहले कार्यकाल में ट्रंप ने 2018 में भारत से हार्ले डेविडसन मोटरसाइकिल के आयात पर लगने वाले कर को कम करने की अपील की थी। ट्रंप ने कहा था कि वो भारत से आने वाली मोटरसाइकिलों पर कर बढ़ा देंगे। इसके बाद भारत ने आयात होने वाली मोटरसाइकिलों पर आयात शुल्क को 75% से घटाकर 50% कर दिया था। भारत और अमेरिका के बीच करीब 200 अरब डॉलर का कारोबार होता है। अगर ट्रंप ने अपने शासनकाल में भारतीय सामान पर कर बढ़ाया तो दोनों देशों के बीच होने वाले व्यापार में कमी आ सकती है। दोस्तों, donald trump का रवैया प्रवासियों को लेकर काफी सख्त रहा है। ऐसे में उनकी नीतियां प्रवासियों के लिए परेशानी पैदा करने वाली हो सकती हैं। ट्रंप ने अवैध प्रवासियों को वापस उनके देश भेजने का वादा किया है। वो आरोप लगाते रहे हैं कि अवैध प्रवासी अमेरिकियों के लिए रोजगार के अवसर कम कर रहे हैं। अमेरिका में बड़ी संख्या में भारतीय काम करते हैं। अधिकांश भारतीय वहां एच वन बी वीजा पर काम करने के लिए जाते हैं। इस वीजा को लेकर ट्रंप का रवैया काफी सख्त रहा है। अगर ट्रंप ने फिर सख्ती दिखाई तो इसका असर भारतीयों पर पड़ेगा, उनके लिए काम के अवसर कम होंगे। donald trump ने अपने पिछले कार्यकाल में कश्मीर समस्या के समाधान के लिए मध्यस्थता की बात भी कही थी। उन्होंने ये दावा किया था कि मोदी भी ऐसा ही चाहते हैं, लेकिन उनके इस दावे को भारत ने नकार दिया था। दरअसल भारत इस समस्या के समाधान में किसी तीसरे पक्ष की भूमिका को नकारता रहा है। वहीं पाकिस्तान ने ट्रंप के बयान का स्वागत किया था। अपने दूसरे राष्ट्रपति कार्यकाल में अगर ट्रंप फिर अपना पुराना रुख अपनाते हैं तो ये भारत के लिए असहज करने वाली स्थिति होगी। ट्रंप ने जम्मू कश्मीर में पुलवामा में हुए हमले की निंदा करते हुए भारत के आत्मरक्षा के अधिकार का समर्थन किया था। दोस्तों, भारत की शुरू से नीति गुट निरपेक्ष देश की रही है, लेकिन पिछले 10 सालों में भारत की भाजपा सरकार किसी न किसी गुट में खड़ी हुई दिखाई दे रही है।
यही गुटबाजी हमें पिछलग्गू भी बना देती है। इतिहास गवाह है कि अमेरिका ने हमेशा दो देशों को लड़ाया ही है। इतिहास गवाह है कि अमेरिका जहां भी रहा है वहां आग जरूर लगाई है। रूस यूक्रेन को ही देख लीजिए, खाड़ी के देशों को ही देख लीजिए, इसराइल को देख लीजिए, इराक, मिस्र, अफगानिस्तान, न जाने कितने उदाहरण हैं। अमेरिका किसी का नहीं है, वो एक कैपिटलिस्ट देश है, वो सिर्फ व्यापार के साथ है। और बड़ी बात यह है कि उसका सबसे बड़ा धंधा ही हथियारों का व्यापार है। इसीलिए कहती हूँ, हमारा भारत विश्वगुरु है। मुबारकबाद बराबरी वाली होनी चाहिए, चापलूसी वाली नहीं। चलते हैं, राम राम, दुआ सलाम, जय हिंद। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। नमस्कार।